हेलो फ्रेंड्स, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि देश के सभी स्टेट के Driving Licence और आरसी बुक चिप और क्यूआर कोड बेस होंगे, यानी कि स्मार्ट ड्राइविंग लाइसेंस। अभी तक हर देश के हर स्टेट में उनके हिसाब स्टेट के पॉलिसी के हिसाब से Driving Licence और आरसी बुक बनते थे, बट अब पूरे देश में एक जैसा ही फॉर्मेट होगा, एक जैसा ही कलर होगा। तो चलो देखते हैं कैसे अप्लाई करना है आपके स्मार्ट ड्राइविंग लाइसेंस के लिए। ये परिवहन के वेबसाइट पे जाना है। परिवहन के वेबसाइट पे जाने के बाद यहाँ नीचे ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज आएगा, यहाँ आपको आपका स्टेट सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ अप्लाई ऑनलाइन में जाना है और सर्विसेज ऑन ड्राइविंग लाइसेंस पे क्लिक करना है। इस पेज पे आपको पता चलेगी ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड ऑनलाइन कितनी सारी सर्विसेज है। तो हम लोग issue of duplicate driving licence करने वाले हैं स्मार्ट ड्राइविंग लाइसेंस के लिए। अभी कंटिन्यू करना है। यह डिटेल्स आपको फिल करनी है। आपका करंट ड्राइविंग लाइसेंस नंबर डालना है। ड्राइविंग लाइसेंस पे जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ डालनी है। यहाँ स्टेट जो है वो डालना है और आरटीओ सिलेक्ट करना है जो करंट आपका RTO. Pin code is not mandatory. Next page पे आने के बाद यहाँ आपकी current driving licence related details दिखेगी। आपका photo, driving licence number, address सब कुछ यहाँ दिखेगा। और उसके बाद यहाँ आपको अगर आपका खुद का ड्राइविंग लाइसेंस है तो येस करना है। यहाँ आपको कुछ नहीं सिलेक्ट करना है। यहाँ आपकी स्टेट सिलेक्ट करनी है और आरटीओ, जो आरटीओ में ड्राइविंग लाइसेंस है वो सिलेक्ट करना है और फिर प्रोसेस, प्रोसेस करना है। प्रोसेस करने के बाद नेक्स्ट पेज में फिर आपको सेम डिटेल्स देगी, सिर्फ यहाँ मोबाइल नंबर आपको कंफर्म करना है। यहाँ से आप आपका मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड है उसे चेंज भी कर सकते हो, बट मोबाइल, मोबाइल नंबर सही होना चाहिए जिस पे एक ओटीपी आएगा वो आपको फिल करना है और ये भरने के बाद यहाँ कंफर्म करना है। और ये नेक्स्ट पेज पे आपको इश्यू ऑफ डुप्लीकेट डीएल पे क्लिक करना है, क्योंकि आपको डुप्लीकेट लाइसेंस चाहिए जो कि smart chip base driving licence होगा, और फिर प्रोसेस करना है। यह आपको रीज़न सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट पेज पे मिसलेनियस सिलेक्ट करके यहाँ आपको रीज़न मेंशन करना है, रिक्वायर स्मार्ट ड्राइविंग लाइसेंस। जैसे ही आप कंफर्म करोगे ये विंडो आपको दिखेगा। यहाँ आपको एक्नॉलेज करना है। ये फर्स्ट वाला आपको टिक करना है। सेकंड वाला है I am willing to donate my organs. आपके डेट के बाद अगर ऑर्गन्स डोनेट करना है तो यहाँ क्लिक करना है, अदरवाइज ये कैप्चा कोड कर फिल करके सबमिट करना है। नेक्स्ट पेज पे आपको ये एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट दिखेगा। यह आपको एक एसएमएस आपने जो रजिस्टर्ड नंबर किया है वो वो नंबर पे एक एसएमएस ऑलरेडी सेंड हो चुका है और यहाँ डिटेल्स पूरी चेक करके वेरीफाई करके ये एक्नॉलेज रिसिप्ट का प्रिंट आउट भी ले सकते हो, बट उसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते ही आपको ए पेज दिखेगा जहां आपने कौन सा सर्विस के लिए अप्लाई किया है वो दिखेगा और यहाँ आपके ट्रांजैक्शन का स्टेटस पता चलेगा। Issue of duplicate DL services service on DL, ये जो प्रोसेस है वो कंप्लीट किया है। अभी आपको पेमेंट करना है, payment is pending from applicant, तो आपको पेमेंट करना है। ये रेडियो बटन आपको सिलेक्ट करना है या और यहाँ प्रोसेस करना है और इस पेज से आपको पेमेंट करना है। यहाँ आपको टू सिक्सटी सिक्स रुपये चार्ज लगेगा डुप्लीकेट ड्राइविंग लाइसेंस के लिए और यहाँ पूरा डिस्क्रिप्शन दिया है कौन से क्या क्या चार्जेस लगेंगे और यहाँ आपको गेटवे सिलेक्ट करना है और एक कैप्चा कोड फिल करके पे नाउ पे क्लिक करना है। यहाँ डिटेल्स वेरीफाई करके I agree पे क्लिक करके प्रोसीड फॉर पेमेंट करना है। और पेमेंट करने के लिए आपके पास तीन ऑप्शन है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से कर सकते हो, इंटरनेट बैंकिंग या वॉलेट से पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट करने के बाद आपको रिसिप्ट सेव करके रखना है। वो ड्राइविंग लाइसेंस आपको पोस्ट से आपके डिलीवरी एड्रेस पे आ जाएगा। डुप्लीकेट लाइसेंस के लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देना है, बस बस ये प्रोसेस फॉलो करके पेमेंट करना है। Thanks for watching this video. Hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब और प्लीज़ बेल आइकॉन पे क्लिक करो ताकि नेक्स्ट अपडेट्स आपको मिलते रहें।